नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही। आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज की video में जानेंगे कि हम लोग मलाई से मक्खन कैसे बनाएं घर पर बिना किसी मिक्सर के, बिना किसी मशीन के, बिना किसी मेहनत के। सच में कह रही हूँ तो सच में ही ऐसा होता है, पाँच मिनट में हम लोग घी बना लेंगे, मक्खन निकाल लेंगे मलाई से। यहाँ पे हम कुछ ऐसी चीज़ें भी जानेंगे जिससे हमारा घी लंबे समय तक ख़राब ना हो। तो चलिए video को बहुत बड़ा नहीं करते हैं, शुरू कर लेते हैं। तो वो घी बनाने के लिए होता यह है कि हमें मिक्सर की ज़रूरत होती है, या तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, मशीन की ज़रूरत होती है। सबके पास सब कुछ नहीं होता, ठीक है। तो आज हम इतना आसान तरीका लेकर के आए हैं और मिनटों में, सच में पाँच मिनट में तो पाँच मिनट में ही निकल जाता है घी। आप करके देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग सिर्फ कलछल से हम मक्खन बना लेंगे मलाई से। यहाँ पे ये चीज़ें करने के लिए हमें मलाई को फ्रिज में हर किसी के पास होता है तो रखता है, लेकिन जिनके पास नहीं है तो वो तो बाहर ही रखते हैं। अगर आपने फ्रिज में रखा हुआ है तो करोगे क्या, मलाई को बाहर रात भर के लिए रखो, उसमें थोड़ा सा दही मिला के, तब घी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और फिर उसके बाद आपको सुबह में डायरेक्टली करते क्या थे, सभी लोग गलती करते हैं कि जब मलाई से मक्खन बनाने लगते हैं तो उसमें पानी डाल देते हैं शुरू में। ऐसा गलती बिल्कुल मत कीजिए, वो चीज़ें कर लोगे तो घंटों लगेगा फिर आपके मक्खन निकालने के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ देख रहे हैं कलछल से बहुत जल्दी पाँच मिनट, यानी कि पाँच मिनट ही बस करना है, हो जाता है, निकल जाता है, ज़रूरत ही नहीं बहुत सारी मेहनत करने की। अगर आपने घी को, मतलब कि सॉरी, मलाई को रात भर के लिए बाहर, गर्मी का दिन है तो एक दिन के लिए रखो और सर्दी का दिन है तो दो तीन दिन के लिए बाहर रखो फ्रिज से, फिर आपका मक्खन जो है कि मलाई से पाँच मिनट में बन जाएगा। अब यहाँ पे हम बर्फ़ डालेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो हमारा मक्खन जो है कि पिघला हुआ है। अब उसको सेट करने के लिए, इसमें से हमें निकालने के लिए इसमें हमें बर्फ़ डालना होगा। हम बर्फ़ डालेंगे और अच्छे से इसको हम फिर से दो मिनट ही, बहुत ज़्यादा नहीं, दो मिनट। और ये बर्फ़ डालते ही देखा आप लोगों ने कि ये मक्खन बनने लगा है, मलाई से मक्खन बनने लगा है। तो अभी हम थोड़ी देर इसी तरह से इसको हम मिक्स करेंगे। बहुत सारा हमें अभी पानी नहीं डालना है, अभी हम इसमें पानी डालेंगे लेकिन अभी नहीं डालेंगे। अभी अच्छे से थोड़ा सा इसको हम मिक्स करते जाएंगे ताकि ये हमारा मक्खन जो है कि बन जाए मलाई से। बहुत ज़्यादा टाइम तो बिल्कुल नहीं लगता है, video में जितना टाइम लगा है उतना भी टाइम नहीं लगेगा, सच बता रही हूँ, करके देखना। और मेरे Aarohi kitchen tips पे जाना, उस पर भी मैंने बताया है कि मक्खन बनाते कैसे हैं सर्दी के दिनों में।
लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर अच्छे से देखिए ये हो चुके हैं। अब क्या करना है हमें, थोड़ी देर इस तरह से करते रहो और कलछल से, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं, मिक्सर की ज़रूरत, मिक्सर भी होती है तो लाइट नहीं होती है और हर घर में मिक्सर भी नहीं होता है। तो इसमें अब हम पानी डाल देंगे, ठंडा पानी डालना, गर्म पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो यहाँ पे हम लोग ना किसी मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं और ना ही हम लोग मिक्सर से करेंगे और ना ही जो गांव में सब लोग करते थे वो वो है तो उससे भी कर सकते हो। जो लकड़ी का नहीं होता है उससे हमारे गांव में छाछ वगैरह बनाई जाती थी, उस वो भी है तो उससे कर सकते हो। और यहाँ पे ये देखिए हम लोग सिर्फ कलछल से इस तरह से बहुत जल्दी हो जाता है और यहाँ पे पानी डालते ही हमारा मक्खन तैयार हो चुका है। सच में ये जादू का काम है। पहले मैं भी घंटों इस तरह से, जब मेरी सासू माँ कहती थी मक्खन बनाने को तो मैं घंटों उनका जैसे देखी थी ना मैं वैसे ही करती थी। बचपन में भी देखा था कि सबसे पहले मलाई में पानी डाल दिया जाता था, फिर उसको घंटों उसको निकाला जाता था। तो ये तरीका बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। एक दिन मैंने ऐसे ही रात भर के लिए रखा और ख़ुद से मैंने देखा तो मुझे आ गया कि हाँ ये चीज़ें तो, ये चीज़ तो बहुत अच्छी है। तो मुझे लगा आप लोगों से भी शेयर करनी चाहिए कि घी तो हर कोई बनाता है। तो यहाँ पे ये देखिए, अब हम यहाँ पर देखिए कितना सारा मक्खन निकल गया है। हाँ, घी को ना नज़र लग जाती है, दूध को भी नज़र लग जाती है, दही दूध को नज़र लगती है। कभी-कभी मैं ऐसे video अपलोड कर देती हूँ तो मेरे मलाई से ना घी मक्खन ही नहीं निकलता है, घी नहीं निकलता है। तो ऐसा होता है, हम सुना है हमने बुज़ुर्ग लोगों से अपने, तो इसलिए बोल रही हूँ। तो दूध दही कहते हैं ना कि उसको अपने नज़र लग जाती है, सबके नज़रों से बचा के रखें। जो अपनी गाय माता होती हैं, गौ माता होती हैं, वो दूध देती रहती हैं, तो सबके सामने अगर दूध निकालते हो तो भी नज़र लग जाती है किसी किसी की जिनकी नज़र लगती है, ऐसा सुना है। अब इस तरह से हम गैस के ऊपर इनको हम चलाते रहेंगे। हम इस तरह चलाते रहेंगे ना तो यहाँ पे जो है कि ये कढ़ाई बिल्कुल गंदी नहीं होगी, बिल्कुल जलेगी नहीं। इस तरह से मैं इसी तरह से घी बनाती हूँ, हमेशा चलाती रहती हूँ। तो ये जो है कि हमारी कढ़ाई गंदी नहीं होती है, जलती नहीं है बिल्कुल। तो मेरे डॉगी की आवाज़ आ रही होगी, वो शायद लग रहा है किसी को देखा तो वो चिल्ला रहा है, तो मैं उससे ज़्यादा <laughs> मतलब ज़ोर ज़ोर से बोलने की कोशिश कर रही हूँ ताकि उसकी आवाज़ ना आए video में। तो यहाँ पे देखिए घी अभी बनने लगा है और थोड़ा टाइम लगता है घी खौलाने में।
तो आराम से kitchen में काम करें जब भी काम करें। और जब भी मैं कोई चीज़ छानती हूँ, फ्राई करती हूँ ना, तो डर सा लगता है, मन में रहता है। ध्यान से करिएगा आप लोग भी आराम से। तो कई चीज़ें ऐसी आती हैं, कई लोग होते हैं जो घी बनाते समय घी पैरों पे आ जाता है, इसलिए बोल रही हूँ कि ध्यान से काम करें। ये देखिए हमारा घी अभी बनने वाला है, अभी तो बना नहीं है। अभी जो इसकी मलाई है ना, अभी जब आपको वाइट वाइट सी दिख रही है, पिंकी हो जाए एकदम पिंकी, तब जानिए कि आपका बहुत जलाइएगा मत, नहीं तो घी जल जाएगा, आपके घी में जला सा फ्लेवर आने लगेगा। तो उतना भी नहीं करना है, हल्का सा जब ये पूरा पनीर की तरह इस तरह से देखिए फटा-फटा सा होने लगे तो समझ जाइए कि आपका घी बन गया है। बहुत ज़्यादा भी नहीं जलाना है। और ये देखिए, और कम भी रखोगे ना तो आपके घी में ना फंगल लग जाते हैं, ख़राब होने लगते हैं लंबे समय तक। अगर आप घी रखना है तो इस मलाई को, हाँ ये देखिए इस तरीके से। अब गर्मी का दिन है, अभी थोड़ी देर ये गर्म रहेगा तो ये सिकेगा ही, इसलिए हम गैस को बंद कर देंगे इस तरह से। ये देखिए अभी घी हमारा बन चुका है, सारा नीचे बैठ गया है। और कढ़ाई देखिए कहीं से नहीं जली है। इस कढ़ाई में हम फिर से सब्जी बना सकते हैं, बहुत अच्छे से साफ़ रहती है कढ़ाई हमारी। तो इनको हम रखते हैं साइड में, गैस को कर दें हैं बंद। और हम यहाँ पे गरम-गरम ही छान ले रहे हैं। आप कांच के बॉटल में और प्लास्टिक के बॉटल में रख रहे हो तो ठंडा करके घी को रखना। हम स्टील के बर्तन में रखते हैं ताकि तुरंत ही हम इसको छान के मतलब काम अपना कंप्लीट कर लें, आगे के लिए अपना काम ना रहे। और घर में बच्चे हैं तो ध्यान से घी वगैरह अगर बना रहे हो तो उनसे दूर रखना, कभी बच्चे जाके छू सकते हैं गर्मा गर्म, इसलिए ध्यान से। सारा घी हमने छान लिया है और घी में हमने डाला है चार पाँच लौंग। लौंग डाल देने से आपके घी में ना बिल्कुल स्मेल नहीं आती और घी लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। तो उम्मीद करती हूँ कि घी बनाने का ये तरीका आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर ज़रा सा भी video अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा नए हैं चैनल पे तो, और प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.